Hello friends, mediguide channel में आपका स्वागत है। आज हम बताएंगे आपको अपने इस वीडियो में दाद खाज खुजली के कुछ घरेलू उपाय, तो बने रहे वीडियो के अंत तक। तो अब जानते हैं, एलोवेरा के औषधीय गुणों से हम सभी वाकिफ़ हैं। एलोवेरा कई तरह से इस्तेमाल किया जाता है। कुछ लोग जूस के तौर पर भी इसका इस्तेमाल करते हैं। स्किन एलर्जी से छुटकारा पाने का ये सबसे बेहतरीन उपाय है। अगर आपको एलर्जी के कारण शरीर में खुजली और त्वचा के सूखने की समस्या हो रही है तो एलोवेरा के औषधीय गुणों से जल्दी ही जलन और खुजली से राहत मिलती है। जानें इसे यूज कैसे करें। खुजली से छुटकारा पाने के लिए सबसे पहले कुछ ताज़ा एलोवेरा लें और इसे त्वचा पर लगाएं। अगर आपके पास एलोवेरा का पौधा नहीं है तो एलोवेरा जेल इस्तेमाल कर सकते हैं। 30 से 40 मिनट के लिए एलोवेरा जेल लगाकर छोड़ दें। कुछ ही दिनों में खुजली और जलन की समस्या से राहत मिलेगी। बेकिंग सोडा। स्किन एलर्जी से छुटकारा पाने के लिए आप बेकिंग सोडा का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। बेकिंग सोडा किचन में पाई जाने वाली एक चीज़ है जो त्वचा की कई समस्याओं को दूर करता है। अगर आप स्किन एलर्जी से परेशान हैं तो बेकिंग सोडा का यूज भी कर सकते हैं, लेकिन इसे यूज करते समय थोड़ा सावधानी बरतने की ज़रूरत है। ये स्किन में पीएच संतुलन बनाए रखने में मदद करता है। जानें इसे यूज कैसे करें। स्किन पर बेकिंग सोडा का यूज करने के लिए सबसे पहले एक चम्मच बेकिंग सोडा लें और इसमें थोड़ा सा पानी मिलाएं। अब इसका एक स्मूथ पेस्ट बना लें। इसे एलर्जी वाली जगह पर अप्लाई करें। 10 मिनट बाद इसे धो लें। एलर्जी से छुटकारा पाने के लिए 3 से 4 बार आप इसका यूज कर सकते हैं। लहसुन भी दाद ठीक करने में हेल्पफुल है। लहसुन में अजोइना नामक एक प्राकृतिक एंटीफंगल एजेंट होता है जो fungal संक्रमण को ठीक करने में मदद करता है। लहसुन को पीसकर पेस्ट बना लें, फिर इसे प्रभावित जगह पर लगाएं। जब तक ठीक ना हो जाए तब तक लगाते रहें। करेले का पत्ते का रस और गुलाब जल का यूज से भी दाद ठीक होता है। करेले के पत्ते का रस और गुलाब जल मिलाकर लगाने से दाद में शीघ्र ही लाभ मिलता है। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक, कमेंट और शेयर ज़रूर करें ताकि किसी और को भी इसका फ़ायदा मिल सके। अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।